AC और DC में बस थोड़ा सा एक डिफरेंस ये होता है कि DC करंट जो है उसमें करंट का डायरेक्शन जो है यूनी डायरेक्शनल होता है, मतलब एक ही फिक्स डायरेक्शन में वो लगातार मूव करता है, उसका डायरेक्शन चेंज नहीं होता है। और AC में क्या है कि हर एक साइकिल के बाद उसका डायरेक्शन वापस चेंज हो जाता है, डायरेक्शन जो है लगातार चेंज होता है। मतलब उसमें एक तरह से समझो कि पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल जो है वो इंटरचेंज होते रहता है लगातार। पहली बार पॉजिटिव है तो दूसरी बार वही निगेटिव टर्मिनल बन जाता है। तो इसी वजह से एक बार करंट जो है आगे फ्लो करेगा तो एक बार पीछे फ्लो करेगा। तो इस तरह से लगातार करंट जो है वो उसका डायरेक्शन चेंज होते रहता है। आज के समय में AC जो है वो ज़्यादा यूज़ किया जाता है as compare to DC. DC का बहुत कम ही जगह यूज़ किया जाता है, AC का वाइडली जो है AC का ही यूज़ किया जाता है। और जहाँ भी हाई वोल्टेज करंट का ज़रूरत होता है वहाँ AC को ही प्रीफर किया जाता है। हालांकि DC से भी बनाया जा सकता है हाई वोल्टेज करंट, लेकिन उसका बहुत सारा डिसएडवांटेज होने की वजह से उसको यूज नहीं करते हैं। जनरली हम देखते हैं जो बहुत कम जिसको रिक्वायरमेंट होता है करंट का या फिर एनर्जी का, उसी केस में जो है हम DC को यूज़ करते हैं। जैसे जितना इलेक्ट्रॉनिक सामान है, मोबाइल फ़ोन है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जितना भी है, वो सभी में हम देखते हैं DC करंट यूज़ किया जाता है। ठीक है, और DC करंट यूज़ करने के लिए जो है AC सप्लाई लाइन जो हमारे घर में होता है उससे डायरेक्ट उसको कनेक्ट नहीं करके एक एडाप्टर का हम यूज़ करते हैं चार्ज करने के लिए। तो एडाप्टर बेसिकली करता ये है कि जो AC करंट आ रहा है हमारा सर्किट से उसको चेंज कर देता है DC में, ताकि जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक सामान है उसमें DC करंट जाए। इन्वर्टर वाला बैटरी भी DC ही करंट पैदा करता है। इन्वर्टर से उसको हम जोड़ते हैं तो इन्वर्टर क्या करता है, उस DC करंट को कन्वर्ट कर देता है AC में। DC जो है उसके ऊपर AC का बहुत सारा एडवांटेज है। एक सबसे बड़ा एडवांटेज है कि एनर्जी लॉस जो है वो DC में काफ़ी ज़्यादा होता है। डायरेक्ट एक ही डायरेक्शन में अगर करंट फ्लो करते रहेगा लगातार तो उससे इलेक्ट्रॉन्स का जो एनर्जी है वो ऑलमोस्ट चलते चलते ख़त्म हो जाएगा और इस वजह से वो ज़्यादा दूरी तक नहीं जा पाएगा। तो इसी वजह से DC करंट जो है उसका एनर्जी लॉस बहुत ज़्यादा होता है और इसी वजह से वो ज़्यादा दूरी तक, ज़्यादा लंबे दूरी तक उसको ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। ठीक, तो अगर DC सोर्स अगर मान लो हम उससे करंट पैदा कर भी रहे हैं काफ़ी हाई वोल्टेज का, लाखों वोल्टेज का अगर करंट पैदा कर रहे हैं, तो अगर मान लो आ, कुछ 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर या 1000 किलोमीटर दूर तक उसको पहुंचाना है तो बीच में ही जो है वो ख़त्म हो जाएगा, वो पहुंच भी नहीं पाएगा जहां तक उसको पहुंचाना है। तो इसी वजह से DC को यूज नहीं किया जाता है। AC का एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये होता है कि उसको बहुत लंबे लंबे डिस्टेंसेस तक जो है भेजा जा सकता है। हालांकि एनर्जी लॉस इसमें भी होता है, एनर्जी लॉस होता है, इसी वजह से यही कारण है कि बहुत हाई वोल्टेज का करंट जो है उसको भेजा जाता है। तो जहाँ करंट पैदा किया जाता है, जहाँ पावर प्लांट में जहाँ Electricity जनरेट किया जाता है, वहाँ पे लाखों वोल्ट का बिजली जो है वो पैदा किया जाता है और उसको ट्रांसमिशन लाइंस के द्वारा सभी जितना भी अलग-अलग स्टेट्स का अलग अलग शहर का जो पावर ग्रिड है वहाँ तक पहुँचाया जाता है। पावर ग्रिड में क्या होता है, वहाँ तक पहुँचने के बाद एक तरह का ट्रांसफार्मर होता है जिसको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बोलते हैं। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर जो है उसका काम होता है कि जो भी बिजली आ रहा है उसका वोल्टेज को घटाना। ठीक, तो वोल्टेज जो आ रहा है, जैसे मान लो डेढ़ लाख वोल्टेज है, उस डेढ़ लाख वोल्ट को घटा देता है, मान लो थर्टी थ्री थाउजेंड कर दिया या इलेवन थाउजेंड कर दिया, तो इस तरह से। हाँ, तो जब आता है तो लगभग उतना ही रहता है वोल्टेज जो पावर प्लांट में जनरेट होता है। फिर उसको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के जरिए दो तीन बार उसका वोल्टेज को घटाया जाता है। ठीक, थर्टी थ्री थाउजेंड किया, फिर इलेवन थाउजेंड करता है, इलेवन थाउजेंड के बाद फिर वो आ, होता है four forty volts. Four forty volts के बाद जब हमारे घर में पहुंचाया जाता है तो घर में पहुंचाने से पहले उसको टू ट्वेंटी वोल्ट्स किया जाता है और फिर हमारे घर में उसके बाद आता है।
तो फिर फायदा क्या हुआ? फिर एनर्जी का सारा वेस्ट हो गया स्टेप।
हम्म एनर्जी वेस्ट होता ही है।
तो उसको।
करंट जो जो भी फ्लो किया जा मतलब जितना भी पहुंचाया जाता है हमारे घर तक, उसमें अधिकतर जो है एनर्जी लॉस ही हो जाता है। ये अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। हाँ, ऐसा नहीं है कि AC में जो है एनर्जी लॉस नहीं होता है, AC में भी होता है, लेकिन एज़ कंपेयर टू DC वो ज़्यादा कन्वीनियंट है यूज करना। अगर AC से भी एक ज़्यादा कोई बेहतर टेक्नोलॉजी डिस्कवर हो जाता है, इन्वेंट हो जाता है, तो फिर उसको यूज़ करेंगे, AC का यूज़ करना बंद कर दिया जाएगा। AC को इतना वाइडली यूज करने का सबसे बड़ा कारण यही है कि उसको बहुत ज़्यादा लंबे लंबे दूरी तक बहुत कम एनर्जी लॉस के साथ ट्रांसफ़र किया जा सकता है। हालांकि AC का जो है बहुत सारा डिसएडवांटेज भी है, उससे बिजली का झटका अगर लगेगा तो आदमी का तुरंत जो है इंस्टेंटली मौत हो सकता है, या जितना भी कोई भी जीव है। कई बार हम देखते हैं ऐसा एक्सीडेंट्स जो है वो होते रहता है कि तार गिर गया, अगर कोई जानवर है तो उसका मौत हो जाता है, या फिर कोई इंसान भी है उसका भी मौत हो जाता है। तो <clears throat> AC करंट जो है उसका ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है।